अभी हम लोग देखेंगे Rack & Pinion gate. देखिए ये दिखाई, ये जो दिखाई दे रहा है आपको, ये Rack & Pinion gate है। ये गेट का क्या काम है, ऊपर से कोल आ रहा है, ये कोल को दोनों पार्ट में डिवाइडेशन हो रहा है। देखिए कोई भी एक कन्वेयर ऊपर में आ रहा है, उस कन्वेयर का कोल यहाँ गिर रहा है, इसी chute में गिर रहा है, गिर के इस कोल को हम लोग दोनों पार्ट में डिवाइडेशन कर सकते हैं। क्यों? नीचे दो Rollar Screen लगा हुआ है, एक कन्वेयर के लिए दो Rollar Screen, दूसरा कन्वेयर के लिए दो Rollar Screen, मतलब इस फ्लोर में टोटल चार Rollar Screen लगा हुआ है। Rack & Pinion gate का फंक्शन क्या है, फ़ायदा भी क्या है। देखिए मेन chute है, मेन chute से कोल गिर रहा है, गिरने के बाद वो कोल को दोनों पार्ट में डिवाइडेशन हो रहा है। मतलब इस Rollar Screen जो है वन और टू, वन को हम ज़्यादा कोल दे सकते हैं, टू को हम थोड़ा कम कोल दे सकते हैं। ये हम लोग गेट में ही उसको डिवाइडेशन कर सकते हैं। कोई गेट को अगर टोटली बंद कर दिए तो उस Rollar Screen को कोयला नहीं जाएगा, लेकिन दोनों को हम लोग टोटली ओपन करके रख दिए तो दोनों फिफ्टी फिफ्टी कोल जाएगा। कोई Rollar Screen है, सोच लीजिए आपका डैमेज हो गया है, कोई प्रॉब्लम आ चुका है, तो उसको हम लोग Rack & Pinion gate का मदद से उसको ब्लॉक करके उस वहाँ पे हम लोग मेंटेनेंस कर सकते हैं। इसीलिए Rack & Pinion gate जो है बहुत ही वाइटल है। RPG गेट को आप कैसे ऑपरेट करेंगे देख लीजिए। ये Rack & Pinion gate नाम क्यों दे दिया, इसमें फ्लैप गेट भी हम लोग दे सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इसमें Rack & Pinion gate क्यों है, बहुत ही मजबूती है, और इसमें Rack & Pinion दोनों है। उसी का मदद से हम लोग ये अंदर जो प्लेट जो घुस जाता है chute का अंदर, उस प्लेट को ऑपरेट करने के लिए Rack & Pinion का शाफ्ट में हम लोग Rack & Pinion लगा दिए हैं। और इसको ऑपरेट करने के लिए एक इलेक्ट्रिक मोटर 3.5 किलोवाट का एक इलेक्ट्रिक मोटर यूज़ किया गया है। उस मोटर को चलाएंगे तो उसका साथ आप लोग का एक गियर बॉक्स को लगा दिया है। उसी गियर बॉक्स के मदद से और Rack & Pinion जो गेट है उस गेट को हम लोग ओपन क्लोज ओपन क्लोज हम लोग कर सकते हैं। कोई भी chute को अगर हम लोग कोल कम देना है या ज़्यादा देना है या पूरा टोटली बंद करना है तो इसी मोटर को कंट्रोल करके हम लोग बंद कर सकते हैं। ये Rack & Pinion gate का मेनली। अभी हम लोग Rollar Screen फ्लोर पे आ चुके हैं। Rollar Screen पे कहाँ से कोल आया?